मेडिकल दोस्त चैनल को सब्स्राइब करिये, और साथ मेही बेल आइकन को भी प्रेस करिये, ताकि आपको सबसे पहले औरटीकेशन मुफ्त में मिल सकें circus हेलो फ्रैंड मैं हूँ आपका मेडिकल दोस्त और मेरे इस मेडिकल दोस्त चैनल में आप सब लोगों का बहुत ही स्वागत है आज हम जंबो टेबलेट का फुल रिव्यू करेंगे अगर इस जंबो टेबलेट के बारे में टोटल जानकारी चाहते हैं तो प्लेज हमारे प्राइब करेंगे चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं जैसा कि सामने आपको यह चोटा साथ चार्ट दिख रहा है जो कि जंबो का है जिसमें निमसलाइट एंट पारसे टमाल मिला हुआ है जिसमें नेमसलाइट 100 यमजी है पारसे तेमाल 325 यमजी है और इसके प्राइ से बेनफिट होता है डाक्टर लोगों को चलिए इसके यूज के बारे में जानते हैं यह टेन टेबलेट का एक स्ट्रीप आता है और टेबलेट जो होती है पिंक कलर की होती है और जेनिरिक जो दवा होती है वह पेटेंट डवा से थोड़ा ही अंतर होता है यानि कि वर्क म में चलिए इसकी यूज में यूज के बारे में जानते हैं यह निमसलाइट पैरसेटमाल इसका जो कंपोजीशन है और यह देखी जंबो नाम से यह फार्मूला आपको अधर भी कंपनी में अधर नाम से मिल जाएगा इसलिए किसी भी दवा का नाम से पहले आप फार्मूल होगा किसी भी दवा को पकड़ने में कि यह दवा किस काम में आएगा और इसके फार्मूले क्या है और भले हमें हजार कंपनी के नेम से मिले लेकिन हम जान जाएंगे यह दवा किस काम आती है चलिए इसकी यूज के बारे में जानते हैं जैसे कि अगर आपको बुखार हो कि उसमें इसका रिजल्ट एक्सलेंट हैं बुखार जैसे कि वारिल बुखार हो या टाइफाइड भुखार हो या मलेरिया बुखार ओं कि इसे के में बता है कि बुखार में इस्तमाल होता है फिर अगर आपके बाड़ी में कहीं भी दर्द हो जैसे की सर में दर्द हो कान में दर्द हो या गर्दन में दर्द हो या आँखों में दर्द हो या पैरों में दर्द हो या तेली में दर्द हो या पैर के एड़ी में दर्द हो या आपके पीट के रीड के एड़ी में दर्द हो यान कि बाड़ी के किसी भी पार्ट में दर्द हो तो इसका रिजल्ट एक्सलेंट है दर्द को खत्म करने के लिए और ये एक जगा और भी इस्तमाल होता है जैसे कि अगर आपके सरीर में कहीं भी सूजन हो जाए किसी चोट के लगने के वजह से या किसी चोट के लगने से सूजन हो जाए या किसी अन्य प्रॉब्लम से सूजन हो जाए तो उसको भी दूर करने में निमस्लाइट और पैरसितमाल का एक्सलेंट रोल ह और इसका जो डोज है एडल्ट में वन गोली सुबह साम खाना खाने के बाद ले सकते हैंakers कि और चाइल्ड में जो बच्चे 5 साल से उबर के हैं उन्हें आधी गोली दिन बर में 2 बार दे सकते हैं और इसके side effect भी हैं क्योंकि इसमें paracetamol मिला हुआ जो कि paracetamol हमारे लीबर के लिए बहुत ही नुक्संदायक होता है यह हमारे लीबर को या गुर्दे को damage भी कर सकता है अगर लंबे time तक use कर लें तो इसलिए कभी भी किसी भी pen killer या बुखार की दवा आप यूज कर रहा है तो अपने डॉक्टर की सला पर ही यूज करें और डॉक्टर जितने दिन तक कहा है उतना ही दिन तक यूज करें अपने मन से ज्यादे दिन तक यूज ना करें और और भी इसके side effect हैं जैसे की सरीर पर जैसे कि लाल लाल चकत्ते उभार आते हैं इसके करने से या खुझली स्टार्ट हो जाती है या इलर्जी की शिकायत हो जाती है या चेहरे पर सुजन आ जाता है कई बार देखा गया कि नीमू स्लाइड और पारस्टमाल देने से कुछ मरीजों पर ये भी side effect नजर आता है कि दो ही चार खुडायक में उनके सरीर में जादा यूज ना करें अपने डॉक्टर की सला पर सलाले के यूज करें अगर आपको टाइफाइड हो गए रहे तो आप किसी इंटिबाइटिक को साथ में जोड सकते हैं और साथ में ये जॉंबो यानिक नीमू स्लाइड और टेबलेट ले सकते हैं तो आपका जो फीवर ह है बिल्कुल सही हो जाएगा दोई चार खुराक में और मतलब कि इस तरह के साइड इफेक्ट दिखें गया हैं एलर्जी की सिकायत होती है हुजली की शिकायत होती है लाल लाल चकत्ते और पढ़ाते हैं या चेहरे पर सूजन और हो जाती हैं यह सब नॉर्मली साइड इफ कमेंट में ज़रूर बता है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद